आप भी फ्री फायर खेलते होंगे, रिडीम्स कोड होगा आपके पास, और या क्या होता है कि आप कोई सब्सक्रिप्शन लेने के लिए या फिर आप कोई चीज़ें ख़रीदने के लिए अगर redeem code कहीं ऐसे बाई करते हैं, लाइक अगर पेटीएम से आपने बाई कर लिया, फ़ोनपे से बाई कर लिया, या फिर गूगल पे से बाई कर लिया, फिर किसी अदर एप्लीकेशन से गूगल प्ले redeem code जो है वो बाई कर लेते हो। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि बाई तो आराम से कर लेते हो, उसमें कोई इशू नहीं होता है, लेकिन जब आप अपने प्ले स्टोर पे, गूगल प्ले स्टोर पे रिडीम करने जाते हो ना, तब आपके लिए इशू आ जाता है। जैसे कि यहाँ पर गाइस हमारे पास एक कोड है, मैं अभी आपको जस्ट यहाँ पर कोड रिडीम करके दिखाता हूँ। अब जैसे कि सपोज करो गाइस, एग्जांपल के तौर में आपको बता रहा हूँ, ये redeem code हमने बनाया था अप्रॉक्स 22 मार्च को हमने बनाया था, तीस रुपये का redeem code बनाया था। तो अगर यहाँ से इस कोड को हम कॉपी करते हैं, हालांकि इस कोड को हमने यूज़ कर लिया है, लेकिन एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ। जब हम redeem code पर क्लिक करेंगे एंड क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा, जैसे यहाँ पर पे पेस्ट करूँगा तो मतलब जो कोड वहाँ पर हमने रिडीम किया है, वहाँ पे कॉपी किया है, वो कोड अगर यहाँ पर हम डालेंगे तो सब कुछ सही है और ये रिडीम भी हो जाएगा, इसमें कोई इशूज़ नहीं आएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आपका यहाँ पर इशू बताता है कि you have already redeem that code या फिर अनदर अकाउंट। एक तो ऑप्शन, एक तो दिक्कत आपको ये आती है। दूसरी दिक्कत ये आती है कि सपोज करो जब आप यहाँ पर पेस्ट करते हो गाइस, आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आपने यहाँ पर कोई कोड, कोड को पेस्ट किया, पेस्ट के में क्या होता है कि कभी जल्दबाजी के चक्कर में आपसे एक नंबर्स मिस हो जाता है या फिर हट जाता है या फिर रिप्लेस हो जाता है नंबर्स। अब यहाँ पर जब रिडीम वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए अभी दूसरा ऑप्शन यहाँ पर निकल के आएगा, दूसरी चीज़ बताएगा। यहाँ पर देखो अब क्या लिख के आ गया है कि that code did not work, try again, if that code is for a specific application redeem it in that app. Okay, अब इसका मतलब ये होता है कि आप जो कोड रिडीम करना चाह रहे हो वो यहाँ पर इस तरह का बता रहा है। इसे हमें कैसे ठीक करना है और you have already redeem that code, उसको कैसे ठीक करना है। दूसरी चीज़ एक आता है कि your transaction can not be completed. चौथा आता है इंडिया प्रॉब्लम, ठीक है, या फिर कभी-कभी होता है कि ये कोड आपका काम नहीं करेगा, ठीक है, ऐसा भी इशू आता है। ये सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको इंक्लूडिंग बताने वाला हूँ। कंप्लीट वीडियोस देखोगे तो सब कुछ समझ जाओगे। तो पहले यहाँ पर हम बात कर, करते हैं कि you have already redeem that code. यहाँ पर जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, कोड हमने डाला, रिडीम पे सेक्शन पे क्लिक किया, तो यहाँ पर आपके सामने लिख कर आ गया है कि you have already redeem that code. इसका मतलब ये होता है गाइज कि आपका कोड, जैसे कि आपने कोड बनाया, बगल में आपका फ्रेंड बैठा था या फिर कोई और बैठा था, वो भी गेम खेलता है, तो होता क्या है कि आपसे पहले अगर वो इस कोड को नोट डाउन करेगा और ले जाके अपने प्ले स्टोर में रिडीम कर लेगा, तो इसका मतलब ये होता है कि वह कोड आपके फ्रेंड ने पहले यूज़ कर लिया।
बनाया आपने लेकिन यूज़ उसने कर लिया सेम कोड को। तो ऐसा नहीं, एक कोड जो होता है गाइस ना, वो सिर्फ और सिर्फ एक बार ही रिडीम आप कर पाओगे। मतलब एक कोड जो होता है, एक कूपन कोड जो होता है, जो एक गूगल प्ले रिचार्ज कोड होता है जो आपने बनाया हुआ है, एक ही बार रिडीम होता है। चाहे वो आप रिडीम कर लो, आपका कोई फ्रेंड रिडीम कर ले, या फिर किसी और को आपको दे दो, एक कोड सिर्फ एक बार ही रिडीम होता है। दूसरी चीज़, कभी-कभी क्या होता है गाइज कि आपसे जैसे कि ये, ये अगर मैंने, हालांकि मैंने तो इस कोड को जानबूझकर बनाया है जो अभी जस्ट मैंने आपको दिखाया, लेकिन कभी-कभी क्या होता है गाइज कि ये आपसे गलत में गलती से बन जाता है, बाय मिस्टेकली। आप क्या होता है ना कि गूगल प्ले और गूगल पे में डिफरेंस नहीं समझ पाते हो और आप गलती से रिचार्ज कर देते हो। तो क्या होता है कि आप कभी-कभी जब इस कोड को कॉपी करके लेके जाते हो, आपने कोई वीडियोस देखी होगी, देन यहाँ पर आपने रिडीम किया, तो होता क्या है कि यहाँ पर पेस्ट किया, तो जब आप रिडीम सेक्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपका बताएगा कि you have already redeem this code, that code, मतलब ये कोड पहले से रिडीम हो गया। अब आप सोचोगे कि भाई हमने रिडीम भी नहीं किया कहीं पर और ये इस तरह का बता रहा है कि you have already redeem this code. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है गाइस कि जितने भी एप्लीकेशन है, कभी-कभी क्या होता है कि आपकी सेटिंग ऑटो ऑटोमेशन पर रहती है। तो क्या होता है कि ये जो कोड है ना गाइस, ये कोड आपका बनता तो है बाय मिस्टेक, लेकिन जैसे ही बनेगा वैसे ही गूगल क्या करेगा, गूगल प्ले स्टोर ये कोड जो है ना, ये ऑटोमेटिक आपके प्ले स्टोर में ले जाके रिडीम कर देता है और वहाँ पर शो करवाता है। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको लग रहा है कि यह कोड किसी ने यूज़ नहीं किया है और जब इस कोड को कॉपी करके हम प्ले स्टोर में लेके जाते हैं तो यहाँ पर ऐसी स्थिति बताता है कि you have already redeem, redeem that code. तो आपको घबराना नहीं है, आपको सीधा बैक जाना है और बैक जाने के बाद स्टार्टिंग से मैं आपको दिखा देता हूँ, प्ले स्टोर में जाना है, अपने प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन, इसमें चले जाना है और यहाँ पर आपको पेमेंट मेथड में जाना है, ठीक है। और पेमेंट मेथड में जाने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो जब आप क्लिक करोगे ना गाइज, तो यहाँ पर आपका कोड वैसे भी शो होगा। ये देखिए यहाँ पर हमारा बैलेंस शो हो रहा है। तो हालांकि ये कोड तो ये जितना भी बैलेंस है हमने खुद से अपडेट किया है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर आपको मतलब इस तरह हो जाता है तो इस जगह पर आके एक बार चेक कर लेना, तो आपका यहाँ पर कोड शो होगा। जिस कोड मतलब आपका जितना भी हुआ होगा, सपोज आपका पाँच हज़ार का हो गया, दस हज़ार का, तो वो कोड यहाँ पर शो होगा आपका, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं कि टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, वो कोड अपने आप ही रिडीम हो जाता है और वो कोड आपके प्ले स्टोर पर यहीं पर आके शो होने लगता है। तो यहाँ पर आप चेक कर लें, उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस जो भी करना है वो करें। तो पहला तो स्टेशन ही हो गया। अब दूसरा हो गया कि गाइज जब आप कहीं कोई कोई कोड डालते हो और गलती से क्या होता है ना, वो रिप्लेसमेंट हो जाता है।
एक वर्ड या फिर एक जो भी है। तो होता है क्या, जब रिडीम वाले सेक्शन पे आप क्लिक करते हो ना तो ऐसा प्रॉब्लम आ जाता है, that code did not work. Okay, अब इसका मतलब ये होता है ना कि आपने जल्दबाजी में कभी-कभी क्या होता है ना कि कॉपी करना कहीं अलग, आपने ये तो मतलब प्ले, प्ले स्टोर से कॉपी करने, करना हो गया, बट आप क्या होता है ना कि जैसे कि आप अपने गूगल, अपने कहीं टेलीग्राम पे आपको मिला फ्री में, वहाँ पर आपने पता लगा जब कॉपी किया, कॉपी के टाइम ही आपसे एक नंबर गलत हो गया, एक नंबर जैसे ही गलत होगा और रिडीम सेक्शन पे क्लिक करोगे ना तो ऐसा इशू आ जाएगा, ये जो शो हो रहा है ना ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप कोड को, अ, मतलब कॉपी कर रहे हो तो आपको सारे के सारे जो वर्ड्स हैं वो एक्यूरेट होने चाहिए, कोई भी रिप्लेसमेंट नहीं होना चाहिए, क्योंकि रिप्लेसमेंट होगा गाइज तो आपका कोड यहाँ पर रिडीम नहीं होगा और बार-बार एक ही इशू बताएगा जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है कि that code did not work, try again if the, if the code is for a specific application. मतलब कहने का ये है कि यह कोड पहली बात तो काम नहीं करेगा, दोबारा से आप जो है, अ, ट्राई करो, और if you that code is for a specific application, यहाँ पर सिर्फ एक स्पेसिफिक एप्लीकेशन ही इस्तेमाल किया जा सकता है, डिफरेंस या फिर अलग से आप अपने मन से कोड अगर यहाँ पर यूज़ करना चाहोगे तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि यह एक तरह की डिजिटल, अ, करेंसी होती है, ये एक तरह का डिजिटल, अ, जो है करेंसी है, पेमेंट है, जो कि अगर यहाँ से कुछ भी एक भी वर्ड्स मिस हो जाता है तो आप इसे रिडीम नहीं कर पाओगे, क्योंकि वहाँ से एक स्पेसिफिक नंबर्स प्रोवाइड किया जाता है गूगल प्ले स्टोर की तरफ से, और वही कोड अगर रिडीम नहीं होगा, वही कोड डालोगे तभी यहाँ पर रिडीम हो पाएगा। तो इसका कहने का मतलब ये है कि जब भी आप कहीं से भी कॉपी करते हो, कुछ भी करते हो, तो ध्यान रहे कि आपको स्पेसिफिक चीज़ें ही यहाँ पर पेस्ट करनी है और स्पेसिफिक चीज़ें ही यहाँ पर आपको मिलेंगी। चलो, ये भी आपके प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो गया होगा आशा करता हूँ। अब तीसरा नंबर ये होता आता है कि आपका कोई your transaction can not be completed, ऐसा कुछ आता है। जब कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो, जैसे चाहे कोई आप सब्सक्रिप्शन खरीदना हो गया या फिर कोई गेम में आप परचेज करना चाहते हो या फिर किसी एप्लीकेशन के अंदर रिवॉर्ड कन्वर्ट करते हो, तो अक्सर आपने देखा होगा कि बताते जब आप कोई चीज़ करने जाते हो, जैसे कोई आप सब्सक्रिप्शन लेना जानते हो, चाहते हो, कुछ भी करना चाहते हो, तो वहाँ पर बताता है कि your transaction can not be completed, please, please try another method, ऐसा कुछ बताता होगा। तो आपको क्या करना है कि आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा गाइस, यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है हेल्प एंड फीडबैक, इसके अंदर चले जाना है, ओके। और जाने के बाद यहाँ पर आपको स्पेसिफिक चीज़ें दिख जाएंगी, जैसे कि यहाँ पर request Google Play refund, request refund on Google Play, ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। तो नीचे आप देखोगे तो लिखा होगा कॉन्टैक्ट अस, तो इस पर हमें क्लिक कर देना, ठीक है। एंड जैसे हम क्लिक करेंगे ना तो इस पर स्क्रॉल डाउन करेंगे, तो स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर हमको लिखना है, जैसे कि वो, वो प्रॉब्लम लिखनी जो हमें इशू आ रहा है, your transaction can not be completed, next कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पर आपके सामने इशू आपके सामने हो जाएगा, payment transaction, failed transaction, purchase not completed, issue with Google Play balance, buy with Play balance, अकाउंट सस्पेंडेड जो भी है यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर क्या करना है कि आपको परचेज नॉट कंप्लीटेड या फिर आपको issue issue with Google Play पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन क्लिक करना है कि आपका इशू कहाँ से आ रहा है। तो हमारा जो इशू आ रहा है Google Play balance and gift card में आ रहा है, तो हम इस पर सेलेक्ट करेंगे, फिर से हम नेक्स्ट कर देंगे। अब जब हम नेक्स्ट कर देंगे गाइस तो हमारे पास तीन ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहे होंगे। पहला तो आपका कॉल का ऑप्शन है, डायरेक्टली आप इनके टीम से बात कर सकते हो। दूसरा जो ऑप्शन है वो चैट के थ्रू बात कर सकते हो और तीसरा ऑप्शन जो है वो मेल के थ्रू बात कर सकते हो। लेकिन ध्यान रहे इन तीनों में डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है गाइज? ये जो ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं कॉल का और चैट का, ये सुबह नौ बजे से लेकर शाम को इवनिंग को छः बजे तक ही इनेबल होता है। उसके बाद ये दोनों ऑप्शन जो है वो डिसेबल हो जाता है। सुबह नौ बजे के बाद आपको इनेबल मिलेगा और छः बजे के बाद ऑटो डिसेबल हो जाता है। बट ये जो ईमेल सेक्शन है ये 24 आवर्स इनेबल रहता है। क्या 24 आवर्स इनेबल रहता है? तो आप डायरेक्टली इनके टीम से आप बात कर सकते हो और जो भी इशू है वो इंस्टेंट सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। बट ध्यान रहे कि जो भी यहाँ पर आपको आपको इन्फॉर्मेशन देनी है वो करेक्ट देनी है और उसके बाद आपका पेमेंट क्लियरली हो जाएगा। तो आपको ये तीनों प्रॉब्लम्स के बारे में हमने बताया और अगर गाइस वीडियोस पसंद आए तो लाइक करना एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much guys, love you.